प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने रविवार के कार्यक्रम में विश्लेषण जन्म कुंडली का। इस कार्यक्रम के अंतर्गत इस सप्ताह मैंने जिनकी कुंडली चुनी है इनका नाम है जबलपुर मध्य प्रदेश से सुरभि नागवंशी। इन्होंने प्रश्न अपने अ, करियर के लिए पूछा है। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम, कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। कार्यक्रम के आरंभ में मैं बताऊं, जिनकी कुंडली मैंने इस बार नहीं चुनी है वो नाराज़ बिल्कुल ना हो और वो ये ना कहें कि आप पैसे लेकर के कुंडलियाँ देखते हो रविवार के कार्यक्रम के लिए। हाँ, निश्चित रूप से मैं जो बाकी के कार्यक्रम बनाता हूँ सुबह वाले, जैसे सुबह में 10 बजे से लेकर 11 बजे के बीच में जो कार्यक्रम आता है, आप लोग जिनका विश्लेषण देखते हैं, उसके लिए अलग अपॉइंटमेंट बुक होती है। उसकी भी कहानी अलग है, उसको बताऊं मैं। जब मैं शुरू में कार्यक्रम बनाता था, एक कार्यक्रम शाम में 8 बजे, उसके बाद मैंने सोचा कि जो लोगों की कुंडलियां हैं उसमें सुबह वाले कार्यक्रम में कर देता हूं, एक नया कार्यक्रम भी बन जाएगा और लोगों की कुंडलियों का प्रश्न का उत्तर भी मिल जाएगा। फिर बनाते बनाते मैंने उस पर शुरू किया काम, बनाते बनाते एक वक्त ऐसा आया जब लोग ये कहने लगे, यहाँ तो कुछ गालियाँ भी देने लगे, तो उल्टी पुल्टी बातें लिखने लगे कि आप ये वो फलाना ढिमाका बहुत सारे। फिर मैंने गुरुजी से बात की, उन्होंने कहा कि ऐसे मत देखो, आप, प्रक्रिया होती है और कुंडली देखने के लिए जरूर ही कुछ न कुछ ब्राह्मणों को लेना चाहिए, तो उसकी अपने स्थिति के आधार पे कुछ उसकी एक छोटी सी फी रख दो या कोई दक्षिणा रख दो। तो मैंने बहुत कम फी उसकी रखी थी दक्षिणा। बाद में उसकी अपॉइंटमेंट जब लेने लगा तो उसकी डेट बढ़ने लगी। अब आप लोगों को बताऊं तो आज के डेट में उसकी बुकिंग बड़ी ज़्यादा है और लोगों को वो कार्यक्रम पसंद भी आता है। व्यूज़ उसके बड़े कम हैं पर फिर भी उसकी बुकिंग सबसे ज़्यादा है। तो ये ऐसे उसकी कहानी है। फिर ये कार्यक्रम रविवार का सोचा कि एक दिन तो कम से कम ऐसा बनाया जाए जिसमें लोगों के सवाल लिए जाएं, प्रश्न उनके लिए जाएं उनकी कुंडली से। तो ये कार्यक्रम शुरू किया। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। <laughs> जो जिनकी कुंडली नहीं ली वो कृपया नाराज ना हो। आइए विषय पे लेके आता हूं। इनकी कुंडली में इनका चंद्रमा कृष्ण पक्ष के प्रतिपदा तिथि का होकर के शुभग्रह बना है। इस कारण से व्यक्ति की कुंडली में नौकरी के चांस बढ़ेंगे और नौकरी भाव में शुक्र की राशि बनी है। लग्न के अधिपति लग्न को देख रहे हैं। दशम भाव में चंद्रमा कन्या राशि का निर्माण कर रहे हैं, जहां के अधिपति शुक्र के संग बैठ करके, यानी कि दशम और एकादशवें के अधिपति एक साथ भाग्य को देख रहे हैं। ये अपने आप में बहुत अच्छी बात है व्यक्ति के भाग्य के सुख के लिए और व्यक्ति के भाग्यशाली साबित होने के लिए। इससे अच्छी बात कुछ भी भाग्य भाव के लिए नहीं होती है कि आपकी कुंडली में भाग्य का कारक गुरु भाग्य को देख रहा हो और भाग्य भाव पे दो शुभ ग्रहों की दृष्टि हो। इससे अच्छा अब भाग्य भाव नहीं बन सकता है।
उसमें अच्छाइयाँ बन सकती हैं, जैसे कि नक्षत्र अच्छा हो, उस भाव के अधिपति जो बैठे हैं सूर्य, वो जन्म कुंडली में मित्र की राशि में उच्चा विलासी हैं, सूर्य बैठे भी हैं तो आप शनि के नक्षत्र में बैठे हैं जो इस कुंडली के लिए सामान्य होता है, परंतु फिर भी ठीक है। उनका नीचभंग गुरु और मंगल और साथ ही साथ सूर्य के केंद्र में आने के कारण शनि का नीचभंग हो जा रहा है, जिसके कारण व्यक्ति को धन कमाने में आरंभ में थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, बाद में चल करके चीजें ठीक होंगी। पर एक बात है, दशमांशा कुंडली में कन्या राशि का निर्माण होना, यहाँ पे कन्या राशि और यहाँ पे राहु का पराक्रम भाव में जाना, यहाँ धन भाव के अधिपति का बुध के संग जाना राहु के संग, ये स्थिति आपकी कुंडली में ये बता रही है कि व्यक्ति को मेहनत करनी पड़ती पड़ेगी और वो अगर मेहनत नहीं करेगा तो वो रिस्क में जाएगा। तो तात्पर्य मेरा कहने का है कि अगर आप अपनी कुंडली पे संपूर्णतया मेहनत नहीं करेंगे तो आप रिस्क में भी हैं। आप ये नहीं कह सकते कि मैं आंख बंद करके भी बैठूंगी तो मुझे नौकरी मिल जाएगी। निस्संदेह आपकी कुंडली में लग्न के अधिपति पंचम भाव में बैठे हैं। एजुकेशन से जोड़ करके व्यक्ति को आगे अपना करियर बढ़ाना चाहिए। इसके साथ आपने शिक्षक बनने के बारे में पूछा है तो द्वितीय भाव में केतु का बैठना जो व्यक्ति को दिमाग चला करके धन कमाने के लिए प्रेरित करते हैं। धन भाव के अधिपति शनि अपना नीच भंग मंगल और सूर्य के कारण कर रहे हैं। अब वहां पे नीच भंग कैसा भंग हुआ है इसको बता दूं तो आप मंगल वहां 4 डिग्री के हैं और शनि वहां 20 डिग्री के हैं और गुरु वहां 12 डिग्री के हैं। परंतु जो शनि है वो 20 डिग्री के और सूर्य जो है वो 6 डिग्री के बैठे हैं शनि के नक्षत्र में उत्तरा भाद्रपद में। ये स्थिति कम से कम बैठे होने से शनि का नीच भंग अच्छा वाला करेगी, पर इससे और भी ज्यादा क्लोज अगर संबंध होता शनि और मंगल का तो इसे और भी अच्छा वाला नीच भंग राजयोग कहा जा सकता था। परंतु फिर भी कम से कम चतुर्थ स्थान में सूर्य बैठे हैं, दशम स्थान पे उनकी दृष्टि है और दशम स्थान में चंद्रमा स्वयं विराजमान है, तो दो बातें स्पष्टतया अब निकल करके आएंगी। व्यक्ति सबसे पहले तो सरकारी नौकरी की कोशिश करे और अगर वो सरकारी नौकरी में सफल नहीं होता है तत्पश्चात उसको अपने काम पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, अपना काम करना चाहिए जो वो खुद का, खुद के स्वयं के मालिक होने का हकदार हो। दशम भाव में चंद्रमा कन्या राशि का निर्माण कर रहे हैं, जिसके अधिपति दशम भाव के अधिपति बुध, भाग्य भाव पे उनकी दृष्टि है, इसे भी अच्छा कहेंगे। पर यहां पे दो बातें निकल के आती हैं। सबसे पहली बात कि दशम स्थान के अधिपति जब कभी भी तीसरे भाव में जाएंगे तो ये मेहनत करने पे विवश करेंगे। इसके साथ साथ उनका एक सकारात्मक पक्ष ये होगा कि धन भाव के सन्निकट बैठने के कारण व्यक्ति को खर्चीला कम और सामान्यतया संकोच से युक्त होकर के और बहुत ही ज़्यादा व्ययशील ना होकर के थोड़ी सी प्रवृत्ति में कंजूसी देने के साथ भाग्यशाली बनाने के साथ भाग्यवादी भी बना देते हैं। पर वस्तुतः जन्म कुंडली में गुरु जो लग्नेश हैं वो शनि और मंगल के संग बैठे हैं और दशम भाव के अधिपति जो करियर और पिता के अधिपति होते हैं वो बुध शुक्र के संग बैठे हैं जो छठवें भाव के अधिपति होते हैं।
इस कारण से हमें निश्चित रूप से सावधान हो जाना चाहिए परस्पर तीन बातों को लेकर के। पहला, पिता के साथ संबंध। दूसरा, आपका कारोबार या आपकी नौकरी या आपके करियर को लेकर के। और तीसरा, अपनी सामाजिकता। इसके अतिरिक्त कारोबार में जब कभी भी थोड़ी बहुत उधेड़ बुन आती है तो वो इसलिए ही आ रही है क्योंकि आपकी कुंडली के दशम स्थान के जो अधिपति बुध हैं वो छठवें भाव के अधिपति के संग बैठे हैं और छठवें भाव के अधिपति शुक्र इस कुंडली के लिए और सप्तम भाव के अधिपति बुध इस कुंडली के लिए सामान्यतया बाधक भावों के अधिपति होते हैं। यही कारण है कि कई बार आपके जीवन में पराक्रम ज्यादा करने पे आपको विवश करता करवा देते हैं ये दोनों ही ग्रह। एक बात और भी बताऊं, इससे अच्छी बात कुछ भी नहीं हो सकती है कि आपकी कुंडली के दशम स्थान या नवम स्थान के अधिपति एक साथ बैठ करके ये कहीं भी अगर भाग्य भाव पे कम से कम दो शुभ ग्रह की दृष्टि और भाग्य के कारक गुरु की दृष्टि भाग्य भाव पे है, इसका सबसे संपूर्ण सुख ये मिलेगा कि व्यक्ति भाग्यशाली है और उसको जीवन में उसके भाग्य का और उसके पूर्वजों का आशीर्वाद उसे मिल रहा है। परंतु यह एक नुकसान का योग बनेगा। व्यक्ति को उतना ज्यादा पराक्रमी और हठी बनाने में उसकी टिप्पणी हो जाएगी और इस कारण से कई बार व्यक्ति थोड़ा आलसी हो जाता है, क्योंकि लग्नेश के साथ शनि बैठे हैं, इस वजह से उसकी प्रवृत्ति थोड़ी धुंधली, क्योंकि लग्नेश के संग मंगल जन्म कुंडली के पंचमेश बैठे हैं तो शिक्षकीय योग लगेगा और धन भाव के अधिपति वापस अपनी दसवीं दृष्टि से धन को देख रहे हैं, ये अपने आप में ही शिक्षकीय योग विकसित करेंगे। कारण है क्योंकि जन्म कुंडली के धन भाव के अधिपति शनि इस कुंडली के लिए सामान्य ग्रह के रूप में परिभाषित होते हैं और गुरु और मंगल के संग बैठने के कारण व्यक्ति की कुंडली को शिक्षकीय योगों से युक्त करेंगे। लग्नेश के संग शनि तृतीय होकर के बैठे हैं पंचम भाव में, इस वजह से छोटे भाई बहनों का सुख थोड़े बहुत आसानी से और थोड़ी बहुत कमजोरी से मिलता रहता है। मतलब इसका सुख निश्चित रूप से शुक्र और बुध के बैठने के कारण मिल तो रहा है, परंतु पंचम भाव में नीच के शनि और जन्म कुंडली में पराक्रम भाव में दो शुभ ग्रहों का बैठना जो इस कुंडली के लिए अच्छे नहीं होते हैं, इस कारण से व्यक्ति को कई बार उसके संतान से तो नहीं पर उसके छोटे भाई बहन और कनिष्ठ कर्मचारियों से उसके संबंधों में कमजोरी देखी जाती है। इस वजह से इन सब चीजों पे आपको फोकस करना होगा। आप रिस्क में हैं करियर को लेकर के, ये बात आपको मानना होगा। इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में नौकरी के 60 से 70% योग बने हैं, क्योंकि गुरु, मंगल, शनि, गुरु, चंद्रमा, सूर्य, शुक्र, बुध और भाग्य भाव, ये इतनी सारी स्थितियां आपकी कुंडली में नौकरी के लिए उपयुक्त समय बना रहे हैं। और स्थिति का आकलन करें तो अभी आपकी कुंडली में राहु की दशा है। इस कुंडली के लिए राहु जो बैठे हैं उसमें निगेटिव प्रभावों के साथ आपके जीवन को प्रभावित कर रहे हैं। उनको ठीक करने के लिए चतुर्थी का व्रत, उन्हीं को ठीक करने के लिए ताकि विवाह भी ठीक चले, इस वजह से कम से कम। और अब एक बात और बताता हूं, किसी पे विश्वास ना करें, मतलब किसी पे नहीं। किसी पे विश्वास करने का अर्थ बताऊं, अपने पिता, अपने भाई, चाचा के लड़के, मामा के लड़के, बुआ के लड़के, यात्रा में जो सहपाठी मिले उनको, अपने परम मित्र, अपने परम निकटस्थ व्यक्ति पे भी विश्वास ना करिए। सांप, बिच्छू, डंक मारने वाले जीव, इसके अतिरिक्त धारदार तलवार, हथियार से युक्त जो चीजें होती हैं उस पे, सिंह वाले जानवर, इसके अतिरिक्त घर में कभी भी अकेले रहें तो सबको बता दें कि मैं अकेले हूं। यात्रा में कभी जाने से पहले कभी किसी का दिया हुआ कुछ भी ना खाएं, नहीं तो, और अपने वस्त्र पे ध्यान दें कि आपने कपड़े कौन से पहने हैं, वो फटे और चिथड़े ना हों। इसके साथ साथ अपने दिमाग को अव्यवस्थित ना होने दें। बहुत ज्यादा भविष्य को लेकर के चिंतित होने से आपकी कुंडली कमजोर और निगेटिव जाएगी। तो बहुत ज्यादा भविष्य को लेकर के सोचने की आवश्यकता नहीं है। अगर संभव हो सके तो एक लाजवर्त जल्दी से धारण कर लीजिए। इसके अतिरिक्त चतुर्थी का व्रत और कम से कम रामचरितमानस के एक पेज का पाठ प्रत्येक दिन अवश्य किया करें। सप्तश्लोकी दुर्गा का पाठ अष्टमी और चतुर्दशी को अवश्य करें। इसके साथ साथ अगर हो सके तो तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ नियमित रूप से करें। एकादशी को रोटी और अपने गुरुजनों के साथ संबंध, विशेषतया पिता के साथ। बस इतनी सी बात है। आपकी कुंडली में अभी अगर राहु की दशा नहीं चल रही होती तो अभी भी नौकरी का योग बहुत अच्छा चल रहा है, पर वैसे एक बहुत अच्छे योगों में से 2025 के पांचवें महीने से नौकरी का अच्छा योग आएगा जो लगातार तीन साल चलेगा। इसके साथ साथ आपकी कुंडली में धन को लेकर के कोई विशेष चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि धन भाव के अधिपति जो शनि हैं वो गुरु के संग बैठे हैं और पंचम भाव में बैठे हैं, तो धन का सुख मिल जाता है। निसंदेह अपने छोटे भाई बहनों के साथ आपके संबंध अच्छे हों, इसकी कोशिश आपको हमेशा करनी चाहिए और उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। विवाह जब कभी भी करना हो पूर्व दिशा बहुत अच्छा रहेगा। विवाह जब कभी भी करना हो कुंभ राशि के जातकों से, कन्या राशि के जातकों से और साथ ही साथ मिथुन राशि के जातकों से विवाह किया जा सकता है। मैत्री कभी भी करनी हो तो मेष और सिंह वालों से अच्छा रहेगा। इस कुंडली के लिए अंक सदैव सात बहुत अच्छा रहे। इस कुंडली के लिए दिशा धन कमाने के लिए उत्तर और पूर्व बहुत अच्छी रहे। इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में गुरु मंगल का शिक्षकीय योग आपकी कुंडली को योग्यता से युक्त रख रहा है। नवमांश कुंडली में उच्च के गुरु, उच्च के शनि, मित्र की राशि में शनि, बुध और स्वग्रही सूर्य, आपका दाम्पत्य कभी भी खराब नहीं होगा। कर्म क्षेत्र में व्यापार के योग भी बने हैं। अगर नौकरी नहीं लगेगी तो खुद का रोजगार अवश्य स्थापित करिएगा। और एक बात और बता दूं, आपकी कुंडली में आपका दाम्पत्य ठीक है, उसको कभी भी कमजोरी नहीं है, बस थोड़े कठोर ना बोलना। पति के ऊपर बहुत ज्यादा हावी होने की बात नहीं है और अपने आप को बहुत ज्यादा सत्यवादी समझने की भी आवश्यकता नहीं है। आपका दर्शन अच्छा है, आप एजुकेटिव हो और आपकी कुंडली मजबूत है क्योंकि चंद्रमा कमजोर नहीं है। इस कुंडली में राशि बनी है कन्या, जिसके अधिपति नीचा विलासी हो रहे हैं। इस कारण से भी अपनी प्रवृत्ति को बल दीजिए और अपने निर्णय लेने की क्षमता को और भी ज्यादा धारदार बनाइए। बस इतनी सी बात है। और क्या बताऊं, इस कुंडली में धन कमाने के लिए कभी भी जाना होगा, आप पूर्व दिशा की तरफ जा सकते हैं। इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में नवांश में गुरु बैठे हैं, वो खराब नहीं है, आश्लेषा के बैठे हैं, इस वजह से पति भक्त बनना चाहिए। आपकी कुंडली के सप्तम भाव के अधिपति नीचा विलासी हैं पर शुक्र के संग बैठे हैं, तो ऋण और रोग से बचने की आवश्यकता होगी। किसी को बहुत ज्यादा पैसे देने की कोई आवश्यकता नहीं है। विवाह में मतभेद न हो, इस वजह से कुंडली मिलाकर के विवाह करिएगा। द्वितीय शनि मंगल के संग बैठे हैं, इस कारण से विवाह के योग कमजोर न हो और विवाह वक्त पे हो जाए, इसकी भी कोशिश करनी चाहिए। क्लियर है? अब क्या बताऊं, अब बात और बता देता हूं। आपकी कुंडली में राहु जो है वो 2031 के नवंबर तक है, इस वजह से ये लाजवर्त 2031 के नवंबर तक पहनना चाहिए। पर इसके साथ साथ अगली जो दशा आएगी गुरु वाली, उसमें गुरु जो बैठे हैं वो अश्विनी नक्षत्र के बैठे हैं और केतु वहां से चार घर पीछे बैठे हैं। द्वितीय भाव में केतु बैठने से मानसिक संताप बढ़ता है और हेडेक भी व्यक्ति लेता है। कई बार वो दूसरों के द्वारा इस्तेमाल होता हुआ अपना जीवन बिता देता है। अपने आप को समझिए, अपने आप को और भी ज्यादा प्रैक्टिकल बनाने की आवश्यकता है। आप गुरु से प्रेरित हैं, गुरु लग्न और भाग्य को देख रहे हैं, लाभ पे भी उनकी दृष्टि है, इस वजह से इस कुंडली का लाभ क्षेत्र, इस कुंडली का व्यक्तित्व, हालांकि लग्नेश गुरु शनि के संग बैठे हैं, इस वजह से थोड़ी सी मैत्री में कमजोरी भी हो सकती है। तो धन कमाने के लिए अगर जो थोड़ी बहुत मशक्कत बन रही है वो राहु की दशा के कारण है, पर आपको नौकरी के लिए जो भी कोशिश होनी चाहिए उसको पूरी करने की आवश्यकता है। आपको नौकरी मिल जाएगी, 60 से 70% तक इस कुंडली में नौकरी के योग हैं। क्लियर है? पिता का सुख इस कुंडली से बहुत अच्छा होगा। आरंभ में थोड़े बहुत मतभेद बनेंगे। आपकी कुंडली में नौकरी के योग सूर्य भी लगा रहे हैं। और एक बात बता दूं तो शिक्षकीय योग इस कुंडली में ज्यादा हावी है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।